नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज वयस्क आबादी के सदस्यों को रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा प्राप्त करने का रास्ता खोल दिया है। इस कारणवश कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति इस व्यवसाय को करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है और इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है। लेकिन आपकी दिक्कत क्या है? आपकी दिक्कत है कि आपके पास जमा पूंजी कम है। आपकी दिक्कत है कि आपके पास अनुभव कम है। आपकी दिक्कत है कि आपके पास जगह कम है। ऐसी परिस्थितियों में आपको तो इस व्यवसाय को चुनना है, इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त भी करना है। लेकिन शुरुआत करते हुए आती है दिक्कत जमा पूंजी की, कम जगह की, कम अनुभव की। तो आपकी इन समस्याओं का सॉल्यूशन लेकर आया हूं दोस्तों कि आप यहां पर जगह कम हो दिक्कत नहीं है, आपके पास अनुभव कम हो दिक्कत नहीं है, आपके पास जमा पूंजी कम हो दिक्कत नहीं है, लेकिन सिर्फ दिमाग का इस्तेमाल करके भी आप कम अनुभव में, कम जगह में, कम जमा पूंजी में लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। इस संकल्पना का नाम आपने थंबनेल में पढ़ा है, टाइटल में देखा है कि सिर्फ 50 देसी मुर्गियों का फार्म तैयार करके कोई भी बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति और वयस्क आबादी का मेरा सदस्य आसानी से हर रोज यानी प्रतिदिन 10,000 का मुनाफा, प्रति माह 3 लाख का मुनाफा, प्रति साल 36 लाख का मुनाफा प्राप्त कर सकता है। क्या आपको भी लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है? तो हजारों मुर्गियों को पाल कर नहीं तो 50 देसी मुर्गियों को पाल कर भी आप कमा सकते हो यहां पर लाखों का मुनाफा।
फिर शुरुआत कहां से करनी है, कौन कौन सी बातों को ध्यान में रखना है, पूरी जानकारी विस्तार से इस वीडियो में आपको दूंगा। इसलिए आपसे एक गुजारिश है कि 10-12 मिनट निकालिए। ये 10-12 मिनट आपकी जिंदगी बदल देंगे, ये 10-12 मिनट आपकी जिंदगी संवार देंगे, ये 10-12 मिनट आपकी हर समस्या का सॉल्यूशन आपको देंगे। इसलिए दोस्तों, 50 देसी मुर्गियों से किस प्रकार से प्रतिदिन आप कमा सकते हो 10,000 का मुनाफा, जानने के लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आ जाए तो जरूर लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह और ऐसे वीडियो पहुंचाने के लिए जरूर शेयर करते रहिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए वीडियो की लिंक जरूर यहां पर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना। तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं, दोस्तों आप सभी को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक मैं आपको अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो विनती करता हूं आपसे कि एक सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, उस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर वहां पर मिलता रहे। तो देखिए दोस्तों, जिनके पास जमा पूंजी कम है, जिनके पास अनुभव कम है, जिनके पास जगह कम है, क्या उनको यहां पर लाखों का मुनाफा कमाने का अधिकार नहीं है? क्या उनको लाखों का मुनाफा कमाने का सपना देखने का यहां पर अधिकार नहीं है? हाँ दोस्तों, यकीनन है। भारतवासी कोई भी हो, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी, बंगाल से लेके गुजरात तक, यदि आपको लाखों का मुनाफा कमाना है तो सिर्फ 50 देसी मुर्गियों से शुरुआत कीजिए। क्या करना है, किस प्रकार से करना है, विस्तार से बताने जा रहा हूं। इसीलिए दोस्तों बिना स्किप किए हुए वीडियो आखिर तक देख लीजिए। ये वीडियो आपका नसीब आज बदलने ही वाला है। देखिए दोस्तों, शुरुआत कहां से करनी है। हमें 50 देसी मुर्गियां खरीदनी है, हमें 10 देसी मुर्गे खरीदने हैं और आधुनिक तंत्र यानी चूजे निकालने वाली मशीन भी खरीदनी है दोस्तों। और ऐसी 100 अंडों वाली सेमी ऑटोमेटिक 5 मशीन यहाँ पर लेनी है। इन सभी प्रोजेक्ट के लिए खर्चा कितना लगेगा, 2 लाख, 3 लाख, आपको समझाता हूँ कितना लग सकता है।
तो देखिए दोस्तों, 50 देसी मुर्गियों को खरीदने के लिए 400 गुना 50 यानी 20,000 की राशि, 10 देसी Murgo को खरीदने के लिए 500 गुना 10 यानी 5,000 की राशि। उसके साथ सेमी ऑटोमेटिक 100 अंडों वाला एक इनक्यूबेटर खरीदने की कीमत जो होगी 3,300 और साथ ही साथ में जो 2 एक्स्ट्रा किट लेनी है उस एक एक्स्ट्रा किट की कीमत है 1,000, जिसमें एक टेम्परेचर कंट्रोलर अडाप्टर और पंखा यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए इस माध्यम से खर्चा टोटल कितना होगा। मुर्गी और Murgo को खरीदने के लिए कुल कीमत लगेगी 25,000। उसके बाद जो वहाँ पर मशीन्स हो गए उनको खरीदने के लिए 16,500 और 2 एक्स्ट्रा किट के 2,000 यानी 18,500, यानी कुल 43,500 में आपका सेटअप तैयार हो जाएगा। छोटा बड़ा उनके लिए आप शेड भी बनवा सकते हैं, यानी पूरा खर्चा आपका टोटल 50,000 में यहाँ पर एडजस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर इनकम की भी बात करनी ज़रूरी है, लेकिन उससे पहले गुजारिश करना चाहता हूं कि मैंने इंडियन मुर्गी पालन नाम से व्हाट्सएप ग्रुप आपकी सहायता के लिए खोल दिया है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, कृपया लिंक को टच करके इस ग्रुप में शामिल होकर वहां पर अधिक जानकारी प्राप्त कीजिए। और देखिए, बेरोज़गार युवा युवती दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों का कहना था कि सर हमें आपसे जुड़ना है और आपका मार्गदर्शन पाना है। तो देखिए, 500 रुपये के मासिक शुल्क पर आप मेरा मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हो। मार्गदर्शन पाने के लिए आपको 8421826262 पर कॉल करके रजिस्ट्रेशन कर लेना है। 8421826262 पर कॉल करने के बाद डायरेक्टली आपकी बातचीत मेरे साथ हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर क्या करना है, 50 देसी मुर्गियाँ है तो 50 देसी मुर्गियों के माध्यम से मिलने वाले अंडों की संख्या कितनी होती है। सामान्य तौर पर ऐसा माना जाता है कि देसी मुर्गियाँ 45% अंडे देती है, यानी कि 22-23 अंडे देने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम कम से कम पकड़ते हैं कि 20 अंडे हमें प्रतिदिन मिल जाएंगे। उसके हिसाब से हमें क्या करना है, 1 2 3 4 5, इन 5 दिनों के अंडे 5 तारीख को डालने हैं। 6 से लेकर 10 तारीख के अंडे 10 तारीख को, 15 को, 20 को, 25 को, इस प्रकार से हर मशीन में 100-100 अंडे आपको डालने हैं। लेकिन 5 तारीख की जो मशीन होगी वह 26 तारीख को रिलीज़ हो जाएगी दोस्तों, यानी उस मशीन में से चूज़े निकल जाएंगे। तो उस मशीन में आप 30 तारीख को फिर एक बार अंडे यहाँ पर डाल सकते हो। यानी इस प्रकार से एक माह में आप 6 बैचेस निकाल सकते हो, यानी 600 अंडे आप वहाँ पर जो है इनक्यूबेटर में डाल सकते हो। 600 अंडे इनक्यूबेटर में डालने के माध्यम से आपको कम से कम यहाँ पर 75% का रिजल्ट मिल जाता है, यानी 450 चूज़े प्राप्त हो जाते हैं। 450 चूज़ों में से आपको जो चूज़े हैं इनको बड़ा करना है, और बड़े करते हुए हम मानते हैं कि चलो 50 एक मर भी गए तो 400 की बैच आसानी से आपकी जी जाएगी। इस प्रकार से आपको साल भर काम करना है। साल भर इस प्रकार से यदि आप काम कर दोगे तो आपके पास 4800 के करीब करीब मुर्गी और मुर्गे यहाँ पर तैयार हो जाएंगे।
इतने मुर्गी और मुर्गे तैयार होने के बाद आपको एक बात की जानकारी रखनी है कि आपको 4000 से लेकर 4100 तक मुर्गियाँ रखनी है और 700 तक वहाँ पर मुर्गे रखने हैं। एक्स्ट्रा हो गए तो उसे यहाँ पर बेच दीजिए। तो इस माध्यम से देखिए दोस्तों, 4000 मुर्गियाँ होंगी तो उस माध्यम से कम से कम आपको 1800 अंडे मिलना तय मान लीजिए। इन अंडों को आपको सेल करना है। कम से कम देश भर में देसी मुर्गी का अंडा 10 रुपये के हिसाब से ज़्यादा है। औसत 10 रुपये का रेट पकड़े तो 1800 गुना 10 यानी 18,000 की राशि यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगी। इसमें से फीड का खर्चा घटा दे तो 5,000 के करीब करीब फीड का और टीकाकरण इलेक्ट्रिसिटी का 1,000 का खर्चा यानी प्रतिदिन 6,000 का खर्चा 18,000 के जो आमदनी से घटा दे तो आपको 12,000 का शुद्ध मुनाफा यहाँ पर मिल जाएगा। और उसमें से क्या करना है दोस्तों, और 2000 रुपये को माइनस करना है, क्योंकि हमें ज़्यादा पकड़कर कम नहीं तो कम पकड़कर ज़्यादा कमाना है। इस हिसाब से दोस्तों 50 देसी मुर्गियों का फार्म तैयार करके आप आसानी से प्रतिदिन 10,000 का मुनाफा, हर माह 3 लाख, हर साल 36 लाख का मुनाफा कमा सकते हो। आपके मन में सवाल आएगा कि इतने अंडे नहीं बेचे जाएंगे तो क्या करना है। तो दोस्तों आप अंडे जितने बेचे जाते हैं उतने बेचिए, जितने अंडे बचते हैं ना उनके चूज़े निकाल कर बेचिए, जितने चूज़े बचते हैं उनको बड़ा मुर्गी और मुर्गा बनाकर बेचिए। मुर्गी पालन के व्यवसाय पे समय समय पर मार्केट उपलब्ध है दोस्तों, इसलिए दिक्कत की कोई भी यहाँ पर बात नहीं है। रहा सवाल कि हमें इनक्यूबेटर किस तरह से इस्तेमाल करना है, इसकी कोई भी जानकारी नहीं है। आपका यह भाई उदय आपको यहाँ पर जो है अब जो अभिवादन करता है कि आपको एक वायदा करता है कि आपको मशीन दिलवाना मेरी जिम्मेवारी। आपके पास मशीन पहुँचने के बाद अंडे चुनने से लेकर चूज़े निकलने तक का मार्गदर्शन, चूज़े निकलने के बाद उनका टीकाकरण, ब्रूडिंग, फीडिंग, ये पूरी जानकारी मैं खुद देता हूँ। मैं किसी पर डिपेंड रहता नहीं हूँ दोस्तों, क्योंकि मुझे मालूम है कि हर एक मुर्गी पालक भाई को मेरी ज़रूरत है। क्योंकि भारतवर्ष से यदि गरीबी हटानी है, भारतवर्ष से यदि बेरोजगारी हटानी है और दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ वयस्क आबादी के सदस्यों को आधार और सपोर्ट बनना होगा, तो यह उदय लाड आखिरी सांस तक आपके लिए तैयार है दोस्तों। इसलिए इनक्यूबेटर खरीदना हो या मेरे साथ जुड़कर 500 रुपये के मासिक शुल्क पर मार्गदर्शन पाना हो, आप संपर्क कीजिए 84 21 82 62 62 पर। तो दोस्तों ये थी नायाब संकल्पना, जिसमें आज हमने देखा कि सिर्फ 50 देसी मुर्गियों का फार्म तैयार करके आप हर माह कमा सकते हो 3 लाख, प्रतिदिन कमा सकते हो 10,000 और प्रति साल कमा सकते हो 36 लाख का मुनाफा। देखिए मुनाफे में कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन दोस्तों शुद्ध मुनाफा प्राप्त करके देने वाली इस संकल्पना को अपनाकर आप भी सिर्फ 50 देसी मुर्गियों का फार्म तैयार करके प्रतिदिन कमा सकते हो 10,000 का मुनाफा। देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में आने के लिए मैं आपको करता हूं आमंत्रित। आने से पहले ही आपको देता हूं बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आज की इस वीडियो के बारे में कुछ आपकी शिकायतें हो, कुछ सवालात हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर भेजिए। आने वाले वीडियो के माध्यम से मैं आपको ज़रूर वहां पर सोल्यूशन देने की पूरी कोशिश करूंगा। साथ ही साथ में दोस्तों, आज का यह वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूँ। दोस्तों, मैं आप सभी को अपना मान चुका हूं और मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।